तो आप लोग को मालूम होगा कि samsung अपने फ्लैगशिप एस सीरीज के अंदर चार साल के Android Update देती है, यानी कि लेटेस्ट s23 के बारे में बात करें Android 13 पे तो Android 17 तक का उसे अपडेट मिलेगा। और ऐसी देखा तो samsung अकेली कंपनी नहीं है, यहाँ पर oneplus भी अपने oneplus 11 में चार मेजर Android वर्जन के अपडेट प्रॉमिस कर रही है। और ओप्पो जैसी कंपनी ने भी बोला कि 2023 में जो फ्लैगशिप फोन लॉन्च करेंगे उसके अंदर भी वो चार मेजर Android Update देंगे। यानी एक बात करूं तो कंपनी देखा तो अपने फ्लैगशिप के अंदर प्रॉमिस करे, लेकिन अंदर की बात तो है कि अपने budget phones के अंदर भी अगर चार मेजर Android के अपडेट देना चाहे तो वो भी पॉसिबल है। यहाँ तक कि राज की जो बताता हूँ, दस हजार रुपए के फोन के अंदर भी अगर चार साल तक Android वर्जन का अपडेट देना तो वो भी पॉसिबल हो सकता है। और इसके पीछे का आंसर मैंने पता लगाने की कोशिश करी तो काफी इंटरेस्टिंग रिजल्ट सामने आया। हालांकि samsung क्यों चार साल तक अपडेट देती है इसके बारे में पास्ट में एक वीडियो बनाया है, लेकिन जो अभी जो इन्फॉर्मेशन मिली है ना वो यार काफी ज्यादा नहीं है। देखो अगर एग्जैक्टली मैं बात करें तो सबसे ज्यादा अपडेट के अंदर जो कंपनी यहाँ पे खेल रही है ना वो है samsung। और ये इस बात से आप इनकार नहीं कर सकते अगर samsung अपने फोन के अंदर लंबा और जल्दी सॉफ्टवेयर सपोर्ट दे रही है ना तो उसके पीछे कहीं ना कहीं google का हाथ होगा, क्योंकि google के बारे में बात करें तो वो तीन मेजर Android वर्जन के अपडेट अपने पिक्सल फोन्स को देते हैं और पांच साल तक सिक्योरिटी पैचेस देते हैं। और एक बार google से पूछा गया था कि वो अपने फोन के अंदर तीन साल तक क्यों देते हैं, तो उनका ये कहना था कि तीन साल तक वो कंसिस्टेंटली एक्सपीरियंस अच्छा प्रोवाइड कर सकते हैं और उसके बाद भी वो सिक्योरिटी पैचेस देना कंटिन्यू रखते हैं ताकि लोगों को उसके बाद भी सिक्योर एक्सपीरियंस दिया जा सके। लेकिन जब मैंने पता लगाने की कोशिश करी कि आखिर इन Updates के पीछे रिस्पॉन्सिबल ही google का Android, एग्जैक्टली में यहाँ पर रिस्पॉन्सिबल होता है आपका चिप मैन्युफैक्चरर, यानी कि बात करें आपकी स्नैपड्रैगन मीडियाटेक ये, क्योंकि अगर आप लोगों को नहीं मालूम तो हर Android वर्जन के साथ ये जो कंपनीज है ये अपनी हर एक चिप के लिए नए ड्राइवर्स को निकालती है, नए वेंडर इंप्लीमेंटेशंस को निकालती है, जिसको एक बेस लेयर बनाती है उसके ऊपर एक Android को कंपनीज यहाँ पे डेवलप करती है। और देखा जाए तो ये नॉर्म तौर पे तीन साल तक इस चीज के यहाँ पे निकालती थी, यानी कि तीन साल तक अगर ये अपने ड्राइवर्स और वेंडर इंप्लीमेंटेशन जैसी चीजें निकालेंगी उसके ऊपर ये तीन अलग-अलग Android वर्जन यहाँ पे इंप्लीमेंट हो जाएंगे। ये बिल्कुल बेसिक कंसेप्ट था। और मोबाइल फोन कंपनीज को इनसे ही जो चीज होती है ना वो लाइसेंस लेनी पड़ती थी, यानी कि अगर किसी कंपनी को लंबे समय तक सॉफ्टवेयर होता है तो उन्हें ड्राइवर, वेंडर इंप्लीमेंटेशन इन सब चीजों के लिए पैसा देना पड़ेगा क्वालकॉम को, मीडियाटेक को। और इसीलिए देखा जाए तो काफी सारी कंपनीज budget phones के अंदर इस चीज को यहाँ पर अवॉइड करती है और अपने महंगे फोन जिनकी कीमत यहाँ पर ज्यादा होती है वहां पे लंबे समय तक Android Updates का प्रॉमिस देती है। ये एक बात है दर, यानी कि मोबाइल फोन कंपनी ने एक बार फोन बेच दिया लेकिन उसके बाद उसे अपना प्रॉफिट यहाँ पे गंवाना पड़ेगा अगर लंबे समय तक अपडेट देना है तो। और google को ये बात यहाँ पे पता थी और इसलिए google ने नए नए प्रोजेक्ट्स को इंट्रोड्यूस किया, जिस कारण से कंपनियां आसान तरीके से यहाँ पे लंबे टाइम तक software update दे दे। देखो यहाँ पे google के पास एग्जैक्टली में दो तरीके थे। देखो एक ऑप्शन तो यहाँ पर यह था कि google मैंडेट कर दे कि Android फोन मेकर कितने लंबे समय तक अपडेट दे सकता है, ये चीज उसने फिक्स कर दी कि दो साल, तीन साल, चार साल देना है और उसके बाद कंपनी की जिम्मेदारी हो जाएगी। लेकिन देखा जाए तो कंपनी के लिए इतना आसान नहीं होता, इसलिए google ने सोचा कि क्यों ना हम अपडेट डिलीवर करने का ही तरीका यहाँ पे आसान कर देते हैं, जिससे कोई भी कंपनी आसान तरीके से यहाँ पे Updates को प्रोवाइड कर पाएगी। और इसलिए उन्होंने google रिक्वायरमेंट्स फ्रीज यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया, जिसका बेनिफिट यहाँ पर ये कि कोई भी कंपनी अगर Android Update देना चाहती है तो उसको क्वालकॉम के नए ड्राइवर वेंडर इंप्लीमेंटेशन को यूज करने की जरूरत नहीं है, वो करंट में जो चल रहा है उसे ही रख सकते हैं और उसके ऊपर नए Android वर्जन की बिल्ड्स को निकाल सकते हैं। यानी कि आप ऐसा समझिए कि आज के समय में अगर Android 13 के ऊपर कोई फोन आ रहा है तो बिना कोई इंटरनल हार्डवेयर में चेंज करे क्वालकॉम की मदद लिए यहाँ पे जो कंपनी होती है वो अपडेट को Android 14, 15 और 16 यानी कि तीन मेजर Android अपडेट को प्रॉमिस कर सकती है। क्योंकि google ने अब ये किया है, उसने अपने AOSP को इस तरीके से बनाया कि पिछले जो पुराने वेंडर इंप्लीमेंटेशन हो गए ना उनके साथ कंपैटिबल होगा, यानी कि पुराने ड्राइवर पुराने हार्डवेयर इंप्लीमेंटेशन पे ही वो काम करेगा। ये एक ऐसी चीज बनाई जिसे कंपनी को कोई भी लाइसेंसिंग कॉस्ट क्वालकॉम या मीडियाटेक को देनी नहीं है, जो आने वाले तीन वर्जन के अपडेट है वो आसानी से प्रोवाइड कर सकते हैं। ये google ने यहाँ पे काफी अच्छा काम किया। हालांकि इसका एक नुकसान ये था, Android के कुछ ऐसे फीचर होते हैं जो कई बार चिप लेवल पे क्रिएट किए जाते हैं, ड्राइवर से नए वेंडर इंप्लीमेंटेशन का यूज किया जा सकता है, जिस कारण से नए फीचर को इस तरीके से इंप्लीमेंट नहीं किया जा सकता। और वो नए फीचर अगर इंप्लीमेंट करने हैं तो कंपनी को कहीं ना कहीं फिर से दोबारा से लाइसेंसिंग फीस देनी पड़ेगी। लेकिन अगर सिर्फ Android वर्जन का अपडेट देना है तो ये चीज यहाँ पे पॉसिबल है। और इसीलिए आप देख सकते हैं काफी सारे फोन जो यहाँ पे बहुत ही अच्छा Android अपडेट प्रॉमिस करते हैं। कुछ एग्जांपल्स जैसे कि samsung की गैलेक्सी ए सीरीज आप देख सकते हैं, ए सेवेंटी थ्री में सेवन सेवन एट जी आता है, लेकिन उस फोन के अंदर भी चार मेजर Android वर्जन यहाँ पे प्रॉमिस किए गए, यानी कि Android 12 के साथ आ रहा है तो Android 16 तक का अपडेट यहाँ पर लेगा। अब इसका नुकसान यहाँ पर यह है कि यहाँ पे कंपनियां क्या कर रही हैं कि पुराने चिपसेट्स को यहाँ पे पुश कर रही है और उनको नए Android वर्जन के साथ यहाँ पे निकाल ले रही है। यानी कि आप देख सकते हैं कि आज भी मार्केट के अंदर पुरानी चिप्स को रीलॉन्च किया जाता है थोड़े माइनर ट्वीक के साथ, जैसे कि हीलियो जी थर्टी सिक्स वगैरह इन सबको लॉन्च किया गया, पुरानी चीजों को यहाँ पर लिया जाएगा और उसके ऊपर नया Android वर्जन बना के उसको लंबे समय तक चलाया जाएगा। तो यार ये भी एक यहाँ पर नुकसान होता है। इसके साथ ही बात करें तो samsung जैसी कंपनी वो आखिर इतने लंबे समय तक अपडेट यहाँ पे क्यों प्रोवाइड कर लेती है, इसका भी आंसर मैं आपको दे सकता हूँ। देखो बेसिकली यहाँ पर क्या है कि samsung जो है उसका चिप मेकर के साथ बहुत अच्छा रिलेशन है, क्योंकि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे Samsung S twenty three series में स्नैपड्रैगन फॉर गैलेक्सी आता है, जो कि बेसिकली देखा जाए जो बेस्ट एट जेन टू वाले प्रोसेसर थे ना वो स्नैपड्रैगन ने samsung को यहाँ पर दिया। यहाँ तक कि जो samsung है वो खुद एक्सिनोस प्रोसेसर बनाता है और उससे वहां पे ड्राइवर्स वगैरह में हेल्प मिलती है। इसके साथ ही यहाँ पे google के साथ डायरेक्टली यहाँ पे samsung काम करता है, इसलिए आप देख सकते हैं samsung की जो वियर ओएस वाली वॉच आती है उनमें भी चार वन यूआई के अपडेट यहाँ पे प्रॉमिस किए गए हैं। इसके साथ ही samsung अपने टैबलेट्स में भी ये चीज प्रॉमिस कर लेता है, जबकि काफी सारी कंपनीज इतने सारे डिवाइसेस में ये अपडेट प्रॉमिस नहीं कर पाती, क्योंकि उसे कहीं ना कहीं google से भी यहाँ पे हेल्प मिलती है। और google भी जानता है कि जो खुद google है वो samsung के बगैर अधूरा है, क्योंकि samsung google का सबसे बड़ा पार्टनर है और samsung को भी मालूम है कि जो google है वो उसके लिए काफी इंपॉर्टेंट है, इसलिए दोनों लोग साथ में आपस में यहाँ पे काम करते हैं। इसलिए आप देख सकते हैं कि google पिक्सल को बनाने के अंदर भी samsung का काफी बड़ा हिस्सा है, चाहे हम चिप या इमिशन या डिस्प्ले काफी सारे कंपोनेंट्स ले वो samsung ही प्रोवाइड करता है। और वही samsung के फोन्स के लिए Android का स्पेशल एक्सेस, नए फीचर, कई सारी चीजें यहाँ पे जो google होता है वो Android के अंदर यहाँ पर निकालता है। तो डेफिनेटली यहाँ पर एक ऐसा कोलैबोरेशन यहाँ पे बना हुआ है जिसका samsung यहाँ पे बेनिफिट उठा रहा है। लेकिन बात यहाँ पर है कि samsung अगर ये काम कर सकता हो तो बाकी सारी कंपनीज यहाँ पे क्यों काम नहीं करती, क्योंकि मेन बात यहाँ पर यह कि सॉफ्टवेयर को डेवलप करने के लिए काफी ज्यादा खर्चा लगता है और डेवलपर को काफी पैसा देना पड़ता है, और samsung देखा जाए तो अपने डिवाइस को थोड़े से प्रीमियम के अंदर बेचती है, लेकिन उसका बेनिफिट ये रहता है अगर आप प्रीमियम पे करो तो आपको लंबा सॉफ्टवेयर सपोर्ट मिलेगा। वही दूसरी जो कंपनीज है ना काफी ज्यादा कंपेटिटिव खेलती है, खास तौर पे चाइनीज कंपनीज के बारे में बात करें। इसलिए अक्सर आप देखें कि चाइनीज कंपनीज अपडेट को इतना ईजिली प्रॉमिस नहीं कर पाती, और अगर अपडेट प्रॉमिस करती है तो उसको डिलीवर करने में भी टाइम लग जाता है, क्योंकि वो बिजी रहती है नए फोन्स के डेवलपमेंट में बजाय कि पुराने फोन के लिए अपडेट डिलीवर करने के लिए। ये एक छोटी सी चीज है जो देखा जाए तो samsung ने यहाँ पे क्रैक कर लिया, लेकिन अभी भी दूसरी कंपनीज को यहाँ पे क्रैक करना बाकी। लेकिन देखा जाए तो अभी भी इंप्रूवमेंट की गुंजाइश है। यहाँ oneplus ने प्रॉमिस किया चार मेजर Android के अपडेट, जो कि काफी अच्छी चीज है। देखते हैं वो oneplus 11 में कैसे डिलीवर करते हैं। वहीं ओप्पो ने भी चीज अनाउंस करी है। उम्मीद करते हैं कि आने वाले समय में दूसरी कंपनीज भी कहीं ना कहीं से इंस्पिरेशन ले और अपने फोन के अंदर लंबा सॉफ्टवेयर सपोर्ट का प्रॉमिस करें। बाय the way मेरा आप लोगों से एक सवाल है, आप लोगों के फोन को कितने साल तक Android का अपडेट मिला है? ये बात मुझे नीचे कमेंट बताना भूला। तो थैंक यू आपको वीडियो देखने के लिए, मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.